Hello friends, this is Pankaj, welcome to Pankaj Edutech. दोस्तों, हर बार की भांति आप इस बार भी इंतज़ार में होंगे। अगर आप ctet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप इस बार भी इंतज़ार कर रहे होंगे कि Notification 2022 का जल्द से जारी होनी चाहिए थी, ताकि जल्दी से आप लोग फॉर्म भरते और परीक्षा देते। दोस्तों, यहाँ पर मैं बताऊँ आपको कि ctet 2022 का Notification जो कि जुलाई में आयोजित कराने की प्लानिंग चल रही है। दोस्तों, क्या यह परीक्षा जुलाई में हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, या फिर एक साल में एक ही बार कराई जाएगी, इस बार हम सब कुछ कंप्लीट इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो हमारे पर अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। दोस्तों, आपको पता है कि ctet की परीक्षा एक साल में दो बार आयोजित कराई जाती है, एक जुलाई के महीने में, एक नवंबर और दिसंबर के महीने में। तो दोस्तों, अभी जो है दिसंबर के महीने में जो परीक्षा कराई गई थी उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है, रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। लेकिन दोस्तों, अभी उसका जो है सर्टिफिकेट जो है डिजी लॉकर में नहीं आया हुआ है। तो बहुत से ऐसे छात्र हैं जो कि बहुत परेशान हैं अपने रिजल्ट को ले, मार्कशीट को लेकर के। तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। आ, इसके बारे में वीडियो को लास्ट में बात करूंगा, बताऊंगा कि कैसे आपको देखना है, कब तक आने वाला है। तो दोस्तों, यहाँ पर जब भी परीक्षा होती है ctet की, तो आ, आपको पता है कि ऑनलाइन आवेदन लिए जाते हैं। परीक्षा होने से दोस्तों तीन महीने पहले ऑनलाइन आवेदन लिए जाते हैं, दो से तीन महीने पहले। तो दोस्तों, अभी तक जो है उसके नियम के हिसाब से अभी तक Notification जारी हो जाना चाहिए था। अगर Notification अभी जारी होता दोस्तों, तब जाके first week of the July आपकी परीक्षा ctet की हो सकती थी। लेकिन दोस्तों, आप देख सकते हैं कि आज ट्वेंटी सिक्स्थ जो हो चुका है और अभी तक दोस्तों अप्रैल के महीने में अभी तक Notification जारी नहीं किया गया है ctet का जुलाई को लेकर के। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर एक ऐसी डेट बताऊंगा कि उस डेट तक अगर मान लो कि अगर Notification आता है तो परीक्षा जुलाई में होने के चांसेज हैं, अदरवाइज परीक्षा इस बार नहीं होगी। तो दोस्तों, मैं बताऊँ आपको यहाँ पर पंद्रह से बीस मई तक, पंद्रह से बीस मई तक अगर Notification दोस्तों यहाँ पर आता है तो आपको जुलाई में परीक्षा देखने को मिल सकती है, अगर अदरवाइज दोस्तों यहाँ पर परीक्षा मुश्किल लग रहा है। रही बात दोस्तों यहाँ पर दिसंबर की, तो दिसंबर की परीक्षा फिक्स है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ctet की तैयारी करते रहें, परीक्षा आपकी दिसंबर में हंड्रेड परसेंट होने वाली है। और अगर जुलाई की बात करें तो दोस्तों एक तरह से आप अनुमान ही लगा सकते हैं कि परीक्षा जुलाई में होगी या फिर नहीं होगी। तो दोस्तों यहाँ पर बात करता हूँ ctet certificate को लेकर के। आपकी परीक्षा दोस्तों जनवरी और दिसंबर दो महीने में कंप्लीट कराई गई थी और दोस्तों कंप्लीट कराने के बाद आपका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों आप देखेंगे आपका रिजल्ट अभी तक जो है, सॉरी, आपकी मार्कशीट अभी डिजी लॉकर में अपलोड नहीं किया गया है। दोस्तों अपलोड न करने का एक बड़ा कारण ये भी हो सकता है कि इस बार परीक्षा ऑनलाइन हुई थी और ऑनलाइन परीक्षा होने के साथ साथ यहाँ पर सीबीएसई के पास बहुत सारे काम बढ़ गए हैं। और यह परीक्षा दोस्तों अभी आपका मार्कशीट अपलोड होने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। जैसे ही आप प्रक्रिया, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर बोर्ड की परीक्षा भी चल रही थी जो कि सीबीएसई ही कंडक्ट कराती है, तो सीबीएसई के पास सिर्फ एक ही काम नहीं है कि आपका जो है ctet का जो है मार्कशीट अपलोड कराए या फिर ctet के बारे में ही सोचे। उनके पास बहुत सारे काम होते हैं दोस्तों। तो इस तरह से सभी काम को एक साथ लेकर चलने में उनको कठिनाई होती होगी, तो आपको थोड़ा सा वक्त लेने लेने वक्त आपको देना पड़ेगा, तभी आप लोग जो है ctet की वेबसाइट से, ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोग सर्टिफिकेट अपना डाउनलोड कर सकोगे। तो दोस्तों डिजी लॉकर में आप लोग कैसे डाउनलोड करोगे, आप मेरे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं, मैंने बिल्कुल डिटेल बताया है आप अपना सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करेंगे। तो आप कुछ ही दिन तक इंतज़ार करो दोस्तों, आपको जो है आपका अपना मार्कशीट देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल Pankaj Edutech को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। जब भी इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आती है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताते हैं। रही बात दोस्तों यहाँ पर ctet प्रिपरेशन के लिए, तो आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा। आप लोग दोस्तों यहाँ पर प्रीवियस ईयर जितने पेपर हुए हैं आप उनको उठाओ और दोस्तों अभी से ही जो है सॉल्यूशन हल करना शुरू कर दीजिए। सेल्फ स्टडी करिए, साथ ही साथ अगर चाहे आप तो जो है प्रीवियस पेड क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ बताऊँ आपको, आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर के पेपर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको लेवल देखने के लिए। बाकी आप लोग सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।